नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Mithun Lagn Aur Rajyog के बारे में। मतलब मिथुन लगन में ऐसे कौन से जो ग्रह है जो कि राजयोग कारक ग्रह कहलाते हैं, कौन से मिथुन लगन की जो कुंडली है वो राजयोग कारक होती है, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। जैसे कि कोई भी अगर कुंडली है, मतलब किसी भी लगन की कुंडली है, तो उसमें जो शुभ और अशुभ ग्रह कौन से हैं वो जान लेना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। राजयोग कारक कुंडली होने के लिए जो शुभ ग्रह है वो आपको जान लेना बहुत ज्यादा आवश्यक है, और वो जो शुभ ग्रह है वो कौन से राशि में, कौन से स्थान में है, वो भी जान लेना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। जैसे कि मिथुन, कन्या और जो धनु और मीन लगन है, यह जो इन यह जो लगन है इनके जो केंद्र के कारक ग्रह है, मतलब केंद्र योग, केंद्र में आने वाले जो ग्रह है, जैसे कि यह मिथुन लगन की कुंडली है तो केंद्र में जो आने वाले राशियाँ हैं वो बुध और गुरु की राशियाँ हैं, और ये जो दोनों ग्रह है वो शुभ ग्रह कहलाते हैं। इसी वजह से यह जो चार लगन है, मतलब मिथुन, कन्या, धनु और मीन, इन चार लगन में सबसे ज्यादा जो शुभ ग्रह होता है उसके बारे में पूरी तरह से हम इसके बारे में ध्यान दे सकते हैं, क्योंकि इसमें जो शुभ ग्रह होते हैं वो कंफर्म एक ऐसा कोई शुभ ग्रह नहीं होता, क्योंकि केंद्र के जो शुभ ग्रह होते हैं उनके लिए केंद्राधिपत्य का जो अशुभ जो माना जाता है, मतलब केंद्र में अगर शुभ ग्रह है तो उसे केंद्राधिपत्य का जो योग होता है वो माना नहीं जाता। इस वजह से यह जो लगन होते हैं, मतलब बुध और गुरु के जो लगन होते हैं, मतलब मिथुन, कन्या और मीन और धनु के जो लगन के लगन जो होते हैं उनके लिए बुध और जो गुरु ग्रह होते हैं वो शुभ ग्रह माने नहीं जाते। इसी वजह से यह जो कुंडली है, मतलब मतलब मिथुन लगन की कुंडली है, उसमें भी अगर देखा जाए तो यह जो दोनों ग्रह है बुध और गुरु केंद्राधिपत्य होने के बावजूद इन्हें शुभ ग्रह माना नहीं जाता। तो मिथुन लगन में सबसे महत्वपूर्ण जो शुभ ग्रह होता है वो होता है शुक्र। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो जो शुक्र ग्रह है यह व्ययेश भी है और पंचमेश भी है, लेकिन महत्वपूर्ण ऐसे पंचम स्थान का अधिपति होने के कारण शुक्र जो ग्रह होता है वो एक नंबर का शुभ ग्रह होता है। उसके बाद का जो ग्रह है वो है शनि। शनि के बारे में भी अगर देखा जाए देखा जाए तो शनि जो है वो अष्टमेश है, मतलब शनि की जो राशियां हैं वो अष्टम भाव में और भाग्य भाव में आती है। लेकिन भाग्य भाव में आने की वजह से यह जो शनि है यह शनि भी शुभ ग्रह होता है, लेकिन लेकिन सबसे पहले महत्वपूर्ण जो ग्रह होता है वो शुक्र, उसके बाद का जो महत्वपूर्ण ग्रह होता है वो जो शनि है वो होता है। इसके बाद की जो बारी होती है वो बुध की। देखिए जैसे मैंने शुरुआत में कहा बुध तो शुभ ग्रह है नहीं, क्योंकि बुध जो ग्रह है वो केंद्राधिपत्य का उसे दोष माना जाता है, क्योंकि वो शुभ ग्रह है इस वजह से।
लेकिन अगर किसी भी कुंडली में राजयोग कारक ग्रह है या फिर राजयोग कारक जो कुंडली है, लेकिन अगर उस उनका जो स्वास्थ्य है वो ठीक नहीं रहेगा तो फिर कितना भी अगर कितने भी अच्छे ग्रह है या फिर शुभ कारक ग्रह है या फिर राजयोग है तो वो उसका उपभोग नहीं ले सकता। अगर आप बेड रिडन हो या फिर चेयर व्हील चेयर में हो तो अगर आपके पास कितना भी पैसे हो, कि, कितना भी धन हो, लेकिन जब तक आप उसका उपभोग नहीं लेते, आनंद नहीं लेते, तब तक उसके कोई मायने नहीं रहते रहते। इसी वजह से जो बुध है वो भी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो हम हम चर्चा करेंगे कि जो शुक्र है वो कहाँ पर होगा तो राजयोग कारक ग्रह कहलाएगा। तो सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात, यह जो शुक्र है, यह शुक्र यदि लगन भाव में है, यह जो शुक्र है यह यह यदि यदि लगन भाव में है, उसी प्रकार द्वितीय भाव में होगा, चतुर्थ भाव में, पंचम भाव में, सप्तम, भाग्य, दशम, इन भाव में यदि शुक्र है तो वो जो कुंडली है वो राजयोग कारक कुंडली कहलाएगी। राजयोग मतलब जैसे कि आप राजयोग कारक का जो मायने है, जो व्याख्या है, वो भी थोड़ी समझ में लेना चाहिए। राजयोग कारक ग्रह या फिर राजयोग कारक कुंडली का ये बिल्कुल भी ये नहीं है, मानना नहीं है कि आप आपको कुछ नहीं करना है। आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी, आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा, लेकिन इसके जो नतीजे हैं वो काफ़ी आपको जल्दी जल्दी मिल जाते हैं। तो यदि मिथुन लगन की कुंडली में शुक्र की जो प्लेसमेंट है वो यदि इन स्थानों में रहेगी तो वो जो कुंडली है वो जीवन में काफ़ी आगे और काफ़ी इजीली बढ़ सकती है। उसी प्रकार शनि जो ग्रह है, शनि ग्रह भी यह जो लगन है इसका भाग्येश कहलाता है। यदि वो अष्टमेश है लेकिन भाग्य का भी कारक होता है तो भाग्येश भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसी प्रकार यह जो शनि है, यह यदि लगन भाव में, चतुर्थ भाव में, पंचम भाव में, सप्तम, भाग्य और यदि दशम भाव में होगा तो वह जो कुंडली है वह कुंडली राजयोग कारक कहलाएगी। देखिए यहाँ पर ये जो दो ग्रह है, ये दोनों ग्रह यदि ये जो स्थान बताए गए हैं इन स्थानों में रहेंगे तो भी वो जो कुंडली है वो राजयोग कारक कहलाती है। यह बात बहुत महत्वपूर्ण है। और इसमें भी सबसे महत्वपूर्ण बात, यदि शुक्र और शनि पंचम भाव में होंगे, मतलब इस भाव में या फिर भाग्य भाव में होंगे, तो भी वो कुंडली बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। मतलब इसमें भी यह रिफाइन थोड़ा आता है कि यदि पंचम भाव या फिर नवम भाव में शुक्र शनि है तो वो जो कुंडली होती है वो बहुत आगे बढ़ती है। देखिए ये जो हम बात कर रहे हैं वो राजयोग कारक, राजयोग के बारे में बात कर रहे हैं। राजयोग मतलब धन, पैसा और उनकी जो जिंदगी है वो किस प्रकार से आगे बढ़ेगी। इसमें यह हम बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं कि उनका जो पारिवारिक स्वास्थ्य है वो किस प्रकार का होगा या फिर वैवाहिक सुख किस प्रकार का होगा, क्योंकि शुक्र और शनि यदि युति में आते हैं किसी भी राशि में तो फिर पारिवारिक पारिवारिक स्वास्थ्य में थोड़ी प्रॉब्लम, गड़बड़ी हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जैसे कि हम सोच रहे हैं या, या फिर हम जो कह रहे हैं वो राजयोग के बारे में कह रहे हैं। तो शुक्र और शनि यदि इन भाव में होंगे तो वो जो मिथुन लगन की कुंडली है वो राजयोग कारक कुंडली कहलाती है। इसके बाद का जो विचार आता है वो लग्नेश के बारे में, क्योंकि लग्नेश जैसे मैंने कहा कि अगर लग्नेश, अगर आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा तो जो राजयोग कारक या फिर राजयोग के जो भी बातें हैं वो आपको काफ़ी इजीली मिल सकती है। जैसे कि यह जो बुध है, मतलब यह, यह जो मिथुन लगन की कुंडली, इसका जो लग्नेश है वो बुध है। वो लग्नेश यदि स्वयं के भाव में या फिर स्वयं के राशि में होगा, चतुर्थ भाव में होगा, पंचम भाव में, सप्तम भाव में, भाग्य, दशम, इन भाव में यदि बुध होगा तो वो जो कुंडली है उस कुंडली में के स्वास्थ्य के बारे में बड़े कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगे। हालांकि यहाँ पर जो नौवीं राशि है मतलब धनु राशि है, इन धनु राशि में यदि बुध मूल नक्षत्र में होगा तो स्वास्थ्य के बारे में छोटे मोटे प्रॉब्लम आ सकते हैं या फिर स्वास्थ्य के बारे में जो कॉम्प्लिकेशंस है वो आ सकते हैं। इसी प्रकार बुध और शनि की युति भी होगी। देखिए ये बात भी जान लेना ज़्यादा आवश्यक है। बुध और शनि की युति मतलब लग्नेश और अष्टमेश, लग्नेश और भाग्येश भी शनि होता है, तो लग्नेश और भाग्येश होने की वजह से वो जो युति है या फिर वो जो पत्रिका है, वो जो कुंडली है, वो जीवन में तो काफ़ी आगे बढ़ेगी बढ़ेगी, लेकिन बुध और शनि की युति होगी तो लग्नेश और अष्टमेश का दोष भी उसमें आता है। तो वो जो व्यक्ति होगा वो ज़्यादा स्ट्रेस लेने वाला होगा, छोटी मोटी बातों पर बहुत ज़्यादा सोच विचार करना होगा और मानसिक द्वंद्व भी उसके मन में काफ़ी ज़्यादा रहेगा और मानसिक उपचार भी उसने लेने पड़ सकते हैं। तो ये बात भी थोड़ा ज़्यादा आवश्यक है, इसीलिए मैंने ये जो शनि है वो दूसरे नंबर पर रखा है, क्योंकि शनि को अष्टमेश का भी अशुभत्व है। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो बुध, शनि और शुक्र, इनकी जो प्लेसमेंट है वह अगर मिथुन लगन के कुंडली में इन भाव में होगी तो वो जो कुंडली है वह राजयोग कारक कुंडली कहलाएगी, या फिर उस कुंडली को बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, मेहनत तो करनी पड़ेगी लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, या फिर इनको जो सफलता की जो सीढ़ियां हैं वो काफ़ी जल्दी जल्दी आ, उनके जीवन में मिल सकती है। आपके इसके संदर्भ में विचार क्या है, आपके अनुभव क्या है, इसी प्रकार से हम हर एक जो लगन कुंडली है उसके बारे में भी वीडियो अपलोड करते रहेंगे, ज़रूर देखिए। आज का वीडियो आपको कैसे लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना, और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।